नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं RPS समाचार तो चले शुरात करते हैं आज की बड़ी खबर से शुद्ध पियजल की टंकी स्थापित कराने ही तू प्रदेश सरकार को निर्देशित किये जाने की मांग उठाई है तैसील छेतर के ग्राम महोलिया वहरैपुर सहित करीब एक दरजन गाउ में फ्लोराइड युक्त पानी पीने से सेकडो ग्रामीर विकलांगता सहित कई घातक बीमारियों की चपेट में आचुके हैं ग्राम आमबा पारा निवासी उचनियाले के वरिष्ट अधिवक्ता फारुक एहमद एड़ोगेट ने उचनियाले खंड बीट लखनू में जनहित याचिका दायर कर फ्लोराइड युक्त जल से प्रभावित प्रते गाउं में नई तकनी के आधार पर शुद पेजल की ट करीव एक दरजन गाउं के पानी का परिक्षन कराया गया था परिक्षन में फ्लोराइड प्रजुर मात्रा में पाया गया था तब सरकार ने ग्रामीडों को शुद पेजल उपलब्द कराने हितू वर्ष 1996 में ग्राम वियोली इसलामावाद की जमीन पर पानी की टंकी स्थ बिद कराई गई थी इसी ओवर हैड टैंक से पाइपलाइन के जरिये फ्लोराइड से प्रभावित ग्रामों में जलापूर्थी की गई थी लेकिन तकनी की खरावी के चलते टंकी से जलापूर्थी एक वर्ष भी जारी नहीं रह सकी फ्लोराइड युक्त पानी के इस्तमा एक गाउ महोलिया के ही कुले क्यावन लोग गंभीर रूप से बीमार हैं ग्रामीनों द्वारा जन प्रत निदियों और प्रशासनिक अधिकारियों से शुद्ध प्यजल उपलब्द कराये जाने ही तू दर्जनों प्रतिवेदन दिये गए लेकन अधिकारियों द्वारा ग्रामीनों की अरजियों पर गौर ना कर उन्हें रद्धी की टोकली में फैंक दी गए फ्लोराइड युक्त पानी पीने से गंभीर बिमारियों से क्रस्त ग्रामीनों की माग पर उचिन्याय लैखंड बीट लखनों के वरिष्ट अधिवक्ता श्री एहमत ने पीते 20 मई क ग्रामीनों के लिए शुद्ध ब्यजल की व्यवस्ता किये जाने ही तू मुक्यमंत्री को पत्र भीजा साथ ही उन्होंने 28 मई को अपर मुक्य सचिव ग्राम विकास विभाग एवं जिलादिकारी को भी इसी आशे का प्रतिवेदन प्रेशित किया था लेकिन किसी भी अध हुके श्री एमद ने आज स्वंवार को फ्लोराइड प्रभावित प्रते गाउ में शुद्ध प्यजल मुहया कराने हे तू नई तकनीक की पानी की टंक की स्थापित कराने के लिए उचन याले खंडबीट लगनों में जनहित याचिका दायर की है हाई कोट में याचिका की सुनवाई आगामीव 15 दिसंबर को होनी है खबरों में आप तक लिए बस अत्मा ही मिलते हैं फिर ऐसी ही बड़ी खबर के साथ तब तक इने नमस्कार और देखते रहे आर पीए समाचा